नमस्कार साथियों, Learn With Me पर आपका पुनः स्वागत है। दोस्तों, आज हम STET से संबंधित एक महत्वपूर्ण अपडेट आप लोगों के बीच शेयर कर रहा हूं। यह आज की खबर है। STET 2019 सात वर्ष तक बन सकेंगे शिक्षक। अब देखिए इस फ्रंट लाइन के अंदर क्या सूचनाएं निहित है, इसे हम पढ़ते हैं। बिहार विद्यालय परीक्षा समिति ने माध्यमिक शिक्षक पात्रता परीक्षा STET 2019 की पुनर्परीक्षा की तिथि जारी कर दी है। यह 9 से 21 सितंबर के बीच आयोजित होगी। STET 2019 में सफल उम्मीदवार को अधिकतम सात वर्षों तक पात्रता परीक्षा के आधार पर शिक्षक बनने के योग्य माना जाएगा। यह वैधता नियुक्ति के अधिकतम उम्र सीमा तक ही मान्य होगी। गणित और विज्ञान के लिए बीटेक उम्मीदवार जो बीएड किए हुए हैं वह पात्र होंगे। सामान्य के लिए उत्तीर्णांक 50 प्रतिशत है। वहीं अनुसूचित जनजाति, अनुसूचित जाति, अत्यंत पिछड़ा वर्ग, पिछड़ा वर्ग और दिव्यांग का उम्मीदवारों का पास प्रतिशत 45 है। उत्तीर्णांक प्राप्त करने वाले सभी अभ्यर्थियों का उच्च प्राप्तांक से न्यून प्राप्तांक के क्रम में शिक्षा विभाग विषयवार और कोटिवार पद का विवरण उपलब्ध कराए जाने के बाद कुल पद के बराबर अभ्यर्थियों का मेधा सूची तैयार की जाएगी। अब देखिए, CTET में नहीं होगी निगेटिव मार्किंग, घर ले, ले जा सकेंगे प्रश्न पत्र। STET 2019 की परीक्षा ऑनलाइन दो शिफ्ट में होगी, जो ढाई घंटे की होगी। परीक्षार्थियों को परीक्षा शुरू होने के समय से एक घंटा पहले परीक्षा केंद्र पर पहुंचना होगा। सभी विषयों की परीक्षा के लिए अलग अलग प्रश्न पत्र उपलब्ध कराया जाएगा। परीक्षा में बहुवैकल्पिक कल्पीय प्रश्न पूछे जाएंगे। प्रत्येक प्रश्न के लिए एक अंक दिया जाएगा। इसमें निगेटिव मार्किंग नहीं होगी। देखिए कितना पॉजिटिव पॉइंट है कि आ, आप लोगों के परीक्षा में निगेटिव मार्क का सिस्टम नहीं है। पेपर वन और पेपर टू दोनों में 100 अंक विषय वस्तु से होंगे तथा 50 अंक शिक्षण कला और अन्य दक्षताओं पर आधारित होंगे। कुल 150 अंक के प्रश्न दोनों पेपर में पूछे जाएंगे। केवल कंप्यूटर साइंस सब्जेक्ट में शिक्षण कला के स्थान पर सामान्य ज्ञान एवं अन्य दक्षता के प्रश्न रहेंगे। समिति ने कहा कि परीक्षा के बाद परीक्षार्थी प्रश्न पत्र साथ ले जाएंगे। तो दोस्तों, ये था आपका न्यूज़। अब देखिए यहाँ पर एक और समाचार है कि नौ दिन चलेगी पुनर्परीक्षा, यानी STET की पुनर्परीक्षा 9 से 21 सितंबर के बीच आयोजित की जाएगा, की जाएगी। परीक्षा नौ दिनों तक आयोजित होगी, ठीक है, कुल मिलाकर के नौ दिनों की परीक्षा होगी। अब देखिए, नौ तारीख को, फिर दस, फिर ग्यारह, चौदह, पंद्रह, सोलह, सत्रह, अठारह और इक्कीस सितंबर को अलग अलग विषयों की अलग अलग पाली में परीक्षा आयोजित होगी। 25 अगस्त को एडमिट कार्ड जारी कर दिया जाएगा। यह परीक्षा Bihar state electronics development corporation limited Beltron के माध्यम से ली जाएगी। ठीक है दोस्तों, तो ये रहा आपका आज का लेटेस्ट अपडेटेड न्यूज़। तो आशा करता हूँ कि यह न्यूज़ आप लोगों को लाभान्वित करेंगे। तो आज के वीडियो में बस इतना ही, फिर आगे एक नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं, तब तक के लिए धन्यवाद।
They would not have killed you to get your rings and precious stones that I couldn't break.